हेलो दोस्तों आपका स्वागत है आठ मैं टेल्स आपको साफ करके दिखाऊंगी बहुत ही आसान तरीके से देखिए यह कितना गंदा टेल्स है आप खुद देख सकते हैं मैं इस पे पहले पानी डाल ले हूँ ताकि यह फूल सके बहुत ही गंदा है पानी डालने से सारी धूल मिटी हट जाएगी और जो जिद्धी दाग है वह रह जाएगा पहले मैंने पानी से धू दिया है यह ट्वाइलेट क्लीनर है आप कोई भी ले सकते हैं इससे मैं साफ करके आपको दिखाऊंगी बहुत ही आसान तरीके से साफ हो जाता है चलिए देना है जहां जहां गंदा है चारोत तरप repli दाल देना है मैं एक तरप का आपको साफ करके दिखाऊंगी ताकि आपको फर्क पता चले कौन गंदा और कौन साफ है इस तरह का ब्रस ले लिजे मुझे थूड़ा साफ करके आपको इसलिए मैंने तूद्ध ब्रस लिया है घराब बात्रूमुला ब्रस लेके साफ कर सकते हैं कोई भी विपरस ले साफ करने के लिए देखें इस expect लगाते ही या चूठने लगता है और इसे आप चाहें तो सुबा ब्रस से रगड देंगे तो यह साफ हो जाएगा और पानी से धो दिजेगा चारो तरह उपर नीचे सब जगा लगा देना है उपर टैस में नीचे टैस में सब जगा इसी तरह आप हरपिक लगा दिजे मैंने अपने चनल पे एक वीडियो और डाला है टेस्क कैसे साफ करें वह भी घर के समान से आप जरूर देखें और मेरे चनल को जरूर सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब की नीचे घंटी है यानि बेल आइकन उसे जरूर द्वाएं आपको नएने वीडियो देखने को मिलेगा मेरे चनल पे आपको वेज नॉन वेज दोने ही रिस्पी मिलेगी खाने की आप जरूर देखें सफाई पे भी अनेग वीडियो मिलेगा आप जरूर देखें, जरूर सब्सक्राइब करें और सेयर करना बिल्कुल ना भूलें इसे मैंने 10 मिनट के लिए छोड़ दिया था लगा के अब देखते हैं ये देखिए कितनी आसानी सिया साफ हो गिया है कितनी आसानी सिया छूड़ता जा रहा है इसी तरह आप पूरा बातरूम अपना साफ कर सकते हैं बहुत ही असान तरीके से बस इसी तरह रगड़ देना है मैंने चोटा ब्रस लिया है आप बड़ा ब्रस लेके साफ कर सकते हैं मैंने सिफ आपको बताया है और दिखाया है इस तरह से देखिए मैंने एक पूराना कपड़ा लिया और इस तरह से मैंने पोच दिया देखिए आपके सामने है कितना गंदा हो गया कपड़ा यह देखिए कोई मिटी नहीं है कोई बनावटी नहीं है यह आपके सामने है एकदम टेस साफ हो गया है सिप मैंने कपड़े से ही पोछा है देखिए, उपर का भी साफ हो गिया है, उसे भी मैं कपड़े से पोच रही हूँ, मैं एक कोना आपको साफ करके दिखा रही हूँ, ताकि आपको फर्क पता चले, देखिए, इधर का देखिए, कितना गंदा है, अभी छूटा नहीं है, और इधर का देखिए, कितना साफ हो जबकि मैंने अभी पानी से बिल्कुल नहीं धोया है, सिफ कपड़े से पोच दिया है, अब इसमें पानी डालते हैं, देखिए, पानी डालके अब इसे मैं साफ कर रही हूँ, देखिए कितना चमक गया है, बहुत ही आसान तरीके से कम महनत में यह साफ हो जाता है, इधर दे स्क्राइब करें, लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा से शेयर करना ना भूलें